आज हम बात करेंगे Atmasanyam Yog के बारे में। Atmasanyam Yog श्रीमद् भागवत गीता का छठा अध्याय है। इसमें यह बताया गया है कि जो जीवात्मा है वो अगर मन, इंद्री और शरीर इस पर जीत प्राप्त कर लेती है तो प्रकृति और जीवात्मा में मित्र का संबंध होता है। लेकिन यदि जीवात्मा मन, इंद्री और शरीर पर जीत हासिल नहीं कर पाती तो उसकी स्वयं की प्रकृति ही उसके लिए शत्रु का कार्य करती है। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि जो श्रेष्ठ व्यक्ति है वो कौन होता है। तो जो व्यक्ति शत्रु, मित्र, धर्मात्मा, पापी इन सब के प्रति समान भाव रखे, समान भाव से इन सबको देखे, वो एक श्रेष्ठ व्यक्ति है। अब एक इसमें तरीका बताया गया है कि किस तरीके से हम परमात्मा पर ध्यान लगा सकते हैं। तो परमात्मा के पर ध्यान लगाने के लिए सबसे पहले तो जो शुद्ध भूमि है उस पर थोड़ी घास हो ऊपर, जिसे इसमें कुश का नाम दिया गया है, उसके ऊपर वस्त्र यानी एक आसन बिछाना है। आसन बिछाने के बाद उसमें प्राणायाम की मुद्रा, जो पद्मासन की मुद्रा है उसमें बैठना है। इसमें आपका जो सर है, आपकी पीठ है, आपका कंठ है, ये बिल्कुल सीधे स्ट्रेट लाइन में होगा और कोई मूवमेंट नहीं करेगा। इसके बाद जो आपकी नासिका है यानी आपकी जो नाक है, उसका जो अग्रभाग है, उसका जो ऊपर का भाग है, इस पर आपको अपनी दृष्टि, अपनी जो आँखें हैं, अपनी नजर है, उसको केंद्रित करना है। तो आपको अपनी दृष्टि को जमाना है या उसको केंद्रित करना है इसके ऊपर। और इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं दिखना चाहिए, आपको केवल उसको देखना है, आसपास की किसी और चीज पर आपको ध्यान नहीं लगाना। और इसके माध्यम से आपको परमात्मा पर ध्यान लगाने का प्रयास करना है। तो ये एक तरीका बताया गया। अब इसमें इन्होंने एक यथा योग्य का भी कॉन्सेप्ट बताया है। इसमें यह बताया गया है कि जो यथा योग्य है उसी से सिद्धि मिलती है। तो यथा योग्य क्या है? तो अब कोई इंसान भोजन का पूरी तरीके से त्याग कर देता है, कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो सिर्फ खाते रहते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल नहीं सोते हैं, ये हमेशा जागते रहते हैं, कुछ लोग जो है वो हमेशा सोते रहते हैं। तो ये जितने भी एक्सट्रीम चीजें हैं उनको सिद्धि प्राप्त नहीं होती। जो यथा योग्य है वो दोनों को बराबर तरीके से करता है, वो आ, समान रूप से खाता है, समान रूप से जितना सोना चाहिए उतना सोता है। तो ऐसे ही व्यक्ति को सिद्धि प्राप्त होती है, ये इसमें कहा गया। तो यथा योग एक नया कॉन्सेप्ट इसमें आता है। इसके बाद इसमें एक और चीज ये है कि अर्जुन जो है वो श्री कृष्ण से पूछते हैं कि अगर मन विचलित है, परमात्मा में ध्यान लगाने की कोशिश कर रहे हैं पूरा, लेकिन मन विचलित है, मन विचलित हो रहा है, तो इससे क्या हानि होगी, क्या इससे कुछ नुकसान होगा?
तो इसके बारे में श्री कृष्ण बोलते हैं कि जो प्रयास है, आप प्रयास कर रहे हैं, आप कोशिश कर रहे हैं ईश्वर पे ध्यान लगाने के लिए, भले ही आपका मन विचलित हो रहा है, तो अगर कोई व्यक्ति प्रयास भी करता है तो उसको स्वर्ग की प्राप्ति होगी मृत्यु के बाद, और कुछ समय स्वर्ग में रहने के बाद उसका अगला जो जन्म है वो एक धार्मिक घर में होगा, जिस, जिसकी वजह से वो एक कोशिश कर पाएगा अपने अगले जन्म में कि वो मोक्ष प्राप्त कर पाए। तो ये पूरा का पूरा बताया गया है Atmasanyam Yog में।